आज हम बनाएँगे मटर पनीर की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी हम बिना टमाटर के, बिना किसी क्रीम के बनाएँगे, फिर भी ये बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पीएम रसोई में। मटर पनीर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम के करीब पनीर लिया है। पनीर को मैंने टुकड़ों में काट लिया है। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच नमक डाल देते हैं और थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी इसमें तीखी वाली लाल मिर्च डालेंगे और इन्हें हल्के हाथों से एक साथ मिला लेना है। तो ये देखिए मैं इसे मिला रही हूँ। इसे हम हल्का सा टैप कर लेते हैं ताकि जो मसाले हैं अच्छे से पनीर में लग जाएँ। तो ये देखिए अच्छे से लग गए हैं। चलिए इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। तो गैस जलाकर मैंने पैन को गर्म होने के लिए रखा है। इसमें हम एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम है तो इसमें हम सभी पनीर के टुकड़ों को डाल देते हैं और इन्हें दो मिनट तक फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और इन्हें हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो इन्हें हमें अलटाते पलटाते हुए फ्राई करना है ताकि ये चारों तरफ़ अच्छे से सिक जाएँ। और ये देखिए इनका कलर चेंज हो गया है, बस इतना इन्हें हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने गैस जला के कढ़ाई रख दी है। इसमें हम तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने पर इसमें हम खड़े मसाले डालेंगे। तो तेल गरम है तो इसमें हम एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, सात से आठ दाने काली मिर्च के, दो छोटी इलायची और दो लौंग डालेंगे। अब इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं, इससे सब्ज़ी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। इन्हें हम कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं। तो ये देखिए इनका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब इसमें हम सात से आठ कलियाँ लहसुन की डालेंगे और दो बड़ी साइज़ की प्याज। प्याज को मैंने बड़े टुकड़ों में काट लिया है। अब इन्हें हमें दो से तीन मिनट भून लेना है ताकि इसका जो कलर है चेंज हो जाए। साथ ही इसमें हम पाँच से छः काजू डाल देते हैं। काजू डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, यदि आपके पास हो तो डाल दीजिए, नहीं तो काजू के बिना भी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो ये देखिए प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। तो इसमें हम आधा ग्लास के करीब पानी डालेंगे और पानी डालकर इसे पाँच से छः मिनट पकाएँगे। तो इसे हम ढक देते हैं और ढक कर पाँच से छः मिनट पकने देते हैं। जब तक ये पकता है हम सब्ज़ी के लिए मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में हम एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी मिर्च पाउडर, एक चम्मच कस्तूरी मेथी, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब सभी मसालों को एक साथ मिला लेना है। तो ये मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो इसमें हम पानी डालेंगे। तो थोड़ा सा पानी डालकर हमें इसे अच्छी तरह से मिलाना है ताकि इसमें कोई लम्स वगैरह ना हो। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है। इस तरह मसाला भिगा के सब्ज़ी बनाने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो अब इसे हम पाँच से छः मिनट भीगने देंगे, तब तक हम ये प्याज देख लेते हैं। और ये देखिए प्याज का पानी भी सूख गया है, ये अच्छे से पक गई है। तो इसे हम ठंडा करके पीस लेते हैं। अब इसमें से मैं तेज पत्ता अलग कर देती हूँ।
अब इसे हम पीसेंगे। तो इसे हमें बिल्कुल फाइन पीसना है और ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है। पीसते समय मैंने इसमें तीन से चार चम्मच पानी भी डाला है। अब मैंने गैस जला के कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हम चार चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होते ही इसमें हम एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा को हल्का चटकने देना है तो इसे हम चला देते हैं। जीरा चटक गया है तो इसमें हम दो प्याज डाल देते हैं। छोटी साइज़ की प्याज थी, दो ली है और प्याज को बारीक काट लिया है। प्याज को भी हम हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो इसे पकाने में हमें दो से तीन मिनट लग जाएँगे। तो ये देखिए, प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो अब हमने जो मसाले भिगा के रखे हैं, इसे भी डाल देते हैं। तो मसालों को पहले हम चला लेंगे क्योंकि ये रखा था तो तले में बैठ जाता है। और मसाला डालने के बाद इसे हम एक मिनट पका लेंगे। ये बहुत ही जल्दी पक जाता है, इसका तेल जल्दी ही सेपरेट हो जाएगा। तो इसे हमें लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट पका लेना है। और ये देखिए, ये तेल सेपरेट करना शुरू कर दिया है। और ये देखिए, मसाला बढ़िया सा पक गया है, इसका तेल साइड साइड से रिलीज़ हो गया है। अब इसमें हम ये प्याज वाला पेस्ट भी डाल देते हैं। जार में हमें पानी डालना है ताकि जो इसमें लगा हुआ है वो भी वेस्ट ना हो मसाला, और इसे भी डाल देते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और एक मिनट तक इसे चलाते हुए पका लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे चला दिया है। अभी मसाला जब पकता है तो ये उछलता है, इसलिए इसे हमें ढक कर पकाना है और ढकने के बाद इसे हमें बीच बीच में दो से तीन बार चला भी देना है ताकि ये तले में लगे नहीं। तो इसे मैं ढक देती हूँ और इसे मैं बीच बीच में चलाती भी रहूँगी। और ये देखिए, इसे मैं चलाते हुए पाँच मिनट पका ली हूँ, लेकिन अभी ये मसाला अच्छे से पका नहीं है, इसका पानी सूख गया है। जब ये मसाला कढ़ाई को छोड़ने लगेगा तब ये अच्छे से पकेगा। मसाले की भुनाई जितनी अच्छी होती है, सब्ज़ी उतनी ही अच्छी बनती है, इसलिए मसाला को हमें बहुत अच्छे से भूनना है। और ये देखिए, मसाला बिल्कुल बढ़िया सा भुन गया है, इसने तेल भी रिलीज़ कर दिया है, बस इतना ही इसे हमें भूनना है। तो अब हम इसमें तीन चम्मच दही डालेंगे। दही बिल्कुल ताज़ा लीजिएगा और दही को फेंट लीजिएगा। मैंने दही को फेंट लिया है और दही डालते समय हमें गैस की फ्लेम को बंद रखनी है ताकि दही जो है फटे नहीं, और इसे थोड़ा सा इसी तरह से चला लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे कुछ सेकंड चला लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को चालू कर देते हैं और इसे एक मिनट पका लेते हैं ताकि दही जो है अपना घी रिलीज़ कर दे। और ये देखिए, दही भी अच्छे से पक गई है, इसने घी रिलीज़ कर दिया है। अब इसमें हम मटर डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने फ्रोज़न मटर लिए हैं। यदि आप फ्रेश मटर ले रहे हैं तो मटर को पहले उबाल लीजिएगा, फिर डालिएगा। अब मटर को भी हम मसालों के साथ एक साथ अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
तो इस साथ ही इसमें हम नमक भी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा। नमक को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि नमक हमने पनीर में भी डाला है तो बहुत ज़्यादा मसा नमक नहीं डालेंगे, ध्यान में रखते हुए डालना है। अब पानी डालना है तो यहाँ पे मैंने दो ग्लास पानी गर्म किया है। गर्म पानी ही डालिएगा, गर्म पानी से बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है। और पानी डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला देंगे। पानी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आपको जितनी पतली गाढ़ी ग्रेवी खानी हो। यदि आप रोटी के लिए ले रहे हैं तो थोड़ी सी गाढ़ी कीजिएगा, यदि चावल के लिए है तो हल्का सा पतला रखिएगा। अब इसमें मैंने पनीर भी डाल दिया है और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है। साथ ही इसमें हम हरी मिर्च भी डाल देते हैं। एक हरी मिर्च ली है, हरी मिर्च को मैंने बीच से काट के इसमें चीरा लगा दिया है। हरी मिर्च का फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है इस सब्ज़ी में, ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब सभी चीज़ों को मैंने एक साथ चला लिया है। अब इसमें एक चम्मच कस्तूरी मेथी डाल देते हैं। कस्तूरी मेथी को हल्का सा क्रश करके डालिएगा, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। इसे भी एक साथ मिला देते हैं। अब इसे हम ढक देंगे और ढक कर छः से सात मिनट पकने देंगे। तो छः से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम सब्ज़ी को चेक करते हैं और ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारी सब्ज़ी पकी हुई है। ये देखिए इसने तेल भी रिलीज़ कर दिया है। बस इसी तरह हमें इसे पकाना है। यदि आप सब्ज़ी को और भी गाढ़ी करना चाहते हैं तो इसे एक दो मिनट और पका लीजिएगा। मुझे इसे चावल के साथ खाना है तो मैं बस इतना ही रखूँगी। अब इसमें हम धनिया की पत्ती डाल देते हैं और इसे भी मिला देते हैं। तो ये लीजिए, सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। आप इस सब्ज़ी को रोटी, नान, चावल, पुलाव किसी के साथ भी खाइए, बहुत टेस्टी लगेगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन की बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलती हूँ एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye and take care.